नमस्कार सभी साथियों को, मैं SCREENFIXER से राज आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो vedio है बहुत ही नॉलेजेबल vedio है, तो vedio को दोस्तों एंड तक आपने ज़रूर देखना है। दोस्तों इस vedio में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप बहुत ज़्यादा ब्रोकन, ये iPhone11pro है, बहुत ज़्यादा टूटा हुआ है और दोस्तों कितनी आसानी से और कितनी सेफ़ तरीके से आप इसकी touch बचा सकते हैं, खाली glass glass change कर सकते हैं। तो ये इस vedio में पूरा मैंने डिटेल से बताया है। तो दोस्तों कोई भी आपका आईफोन हो, अगर वो ज़्यादा टूटा हुआ है तो उसकी आपको touch कैसे बचानी है, खाली glass glass कैसे लगाना है, तो इस vedio में मैंने आपको पूरा बताया। तो vedio आपने एंड तक ज़रूर देखना है। vedio आपको पसंद आए तो vedio को दोस्तों लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों vedio को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, हमारी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप vedio को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन ज़रूर कर लें। दोस्तों आपके लिए मैं ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस लाता रहता हूं, तो बेल नोटिफिकेशन आप ज़रूर ऑन कर लें। तो दो, दोस्तों देखिए, सबसे पहले हमने जो डिस्प्ले है वो हमने बाहर निकालनी है, हमने फ़ोन को खोलना है और डिस्प्ले आपने पहले बाहर निकालनी है। देखिए किस तरीके से मैं डिस्प्ले बाहर निकाल रहा हूँ। आपने थोड़ा सा इसको हीट करना है। हीट करने के बाद दोस्तों आपको मैं ब्लेड का यूज़ करता हूँ, तो डिस्प्ले आपने जिस तरीके से भी आपका निकालने का तरीका हो तो आप डिस्प्ले निकाल सकते हैं। मेरा, मेरा जो तरीका है वो दोस्तों ब्लेड का तरीका है। मैं ब्लेड से बहुत ही आसानी से कोई भी डिस्प्ले निकाल लेता हूँ। अब देखिए दोस्तों, डिस्प्ले हमने बाहर निकाल ली है और हम अब इस डिस्प्ले को हम दोस्तों हमने क्या करना है वो आप इसमें ज़रूर आपने देखना है, क्या हमने इसमें करना है इसका glass सेपरेट करने के लिए। ये जो चीज़ है ये मेन चीज़ है, ये आपने बहुत ध्यान से देखनी है। तो सबसे पहले दोस्तों जो हमारी डिस्प्ले है वो डिस्प्ले हमने यूवी लगाना है। देखिए दोस्तों यूवी आपने लगाना है और कोई भी आपका जो glass है वो glass इसके ऊपर आपने रख के और फिर आप इसको यूवी लाइट में सुखा लेंगे।
हार्ड कर लेंगे जो हमारा यूवी ग्लू है। इससे दोस्तों आपका एक तो आ, कई बार क्या होता है 11 प्रो 11 प्रो मैक्स आप ज़्यादा टूटा हुआ glass अगर आप सेपरेटर पे चिपकाते हैं तो वो चिपकता नहीं है, वो बैंड हो जाता है, तो उसके कारण आपको दिक्कत बहुत आती है glass सेपरेट करने में। तो दोस्तों इससे आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपका बिल्कुल आसानी से आप इसका रिंग भी उतार लेंगे और इसका जो glass है वो भी आप बड़े आसानी से सेपरेट कर लेंगे। तो आप देखना किस तरीके से हमने glass को सेपरेट करना है। तो अब देखिए मैं दोस्तों ये रिंग को मैं फ्री कर रहा हूँ। तो रिंग फ्री करने के लिए दोस्तों ये बहुत ही अच्छा टूल है, आप इससे रिंग फ्री कर सकते हैं। अब देखिए हमने रिंग को काटा है और अब रिंग हमने हटाना है। तो दोस्तों मैं फैलकॉन का यूज़ करता हूँ रिंग हटाने के लिए। अगर आप का और कोई भी आप अगर कोई और लिक्विड आप यूज़ करते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा फैलकॉन का ही यूज़ करता हूँ। और अब देखिए दोस्तों नीचे का जो ग्लू है वो भी हमने कैसे काटना है। दोस्तों नीचे भी हार्ड ग्लू रहता है, जो पत्ते के ऊपर रिंग चिपका रहता है वो हार्ड ग्लू से चिपका रहता है। तो आप देख सकते हैं कैसे हमने उस ग्लू को हटाना है। इस टूल से आप वह, वो ग्लू भी आप बहुत अच्छे से काट सकते हैं, बड़े आराम से वो ग्लू आप काट लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से वो ग्लू काट रहा हूँ। देखिए दोस्तों कितनी आसानी से आपका ग्लू कट जाता है। तो काफ़ी अच्छा टूल है ये, आप ये टूल यूज़ कर सकते हैं। रिंग के नीचे जो ग्लू लगा रहता है उसको हटाने के लिए काफ़ी अच्छा टूल है। तो आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से रिंग को हटाया है। अब दे, दोस्तों देखिए मैं आपको डिस्प्ले चेक कराता हूँ। डिस्प्ले दोस्तों प्रॉपर है, डिस्प्ले बिल्कुल प्रॉपर है, आप देख सकते हैं। touch दोस्तों बिल्कुल आपका प्रॉपर निकलेगा। इस तरीके से आपने किया तो touch आपका ख़राब नहीं होगा। आपने अगर इस तरीके से ये तरीका आपने फॉलो किया तो इससे आपका touch हमेशा बचेगा। कोई भी ज़्यादा टूटा हुआ आपके पास आईफोन आता है तो आप ये तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं।
जितनी दाल होती है सर।
दोस्तों मैं आपको हर चीज़ इसीलिए बताता हूँ कि आपको कोई दिक्कत परेशानी ना आए। अगर फिर भी आपको दिक्कत है, फिर भी आपको दिक्कतें आ रही हैं, आप फिर भी आप काम नहीं कर पा रहे हैं, तो दोस्तों ट्रेनिंग के लिए आप आ सकते हैं। अभी हमारा बैच स्टार्ट है, अभी चल रहा है बैच। जो नेक्स्ट बैच है ग्यारह मार्च में आप अपनी बुकिंग करा लें। जो नेक्स्ट बैच है वो 11 मार्च से स्टार्ट है, तो आप अपनी बुकिंग करा सकते हैं। आपको अगर एज का काम सीखना है, एज में आपको डाउट्स हैं, आईफोन, आई वॉच अगर आप अपडेट होना चाहते हैं तो आप बुकिंग ज़रूर करा लें और आप ट्रेनिंग के लिए आ सकते हैं। तो आप देखिए दोस्तों, ये यूवी ना पूरा glass नहीं हो पाया था। आप ध्यान करें कि यूवी पूरे glass पे लगे, तो कुछ जिस हिस्से में यूवी नहीं लगा था तो वहाँ से ये जो glass का जो है हमारा निकल गया। तो उसकी वजह से अब हमें ये उल्टा करके डिस्प्ले को आपको पकड़ना है और ऐसे इसका glass आपने जो टूटा हुआ glass है वो आपने निकाल लेना है। देखिए किस तरीके से निकालना है glass, देख सकते हैं आप मैं किस तरीके से glass निकाल रहा हूँ। और अब दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, अच्छे से क्लीन कर लेनी है डिस्प्ले। दोस्तों बहुत सारा कांच का छोटा-छोटा जो चूरा है कांच का वो डिस्प्ले के ऊपर रह जाता है, तो आपने अच्छे से ब्रश से पेट्रोल से साफ़ कर लेनी है, ताकि जब आप इसका जो ग्लू है वो साफ़ करेंगे तो आपके हाथ में ना लगे। और दोस्तों बहुत पतली touch होती है, कोई भी कांच का जो टुकड़ा है वो अगर चुभता है तो वो भी touch बंद हो जाती है। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखेंगे। अब देखिए दोस्तों इसका जो ग्लू है वो कैसे साफ़ करना है। पेट्रोल से दोस्तों बहुत ही आराम से इसका जो ग्लू है वो साफ़ हो जाता है। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ग्लू साफ़ हो रहा है, बहुत ही आराम से आप ग्लू साफ़ कर सकते हो। अब दोस्तों देखिए मैं आपको डिस्प्ले चेक कराता हूँ। दोस्तों touch आपकी कभी ख़राब नहीं होगी। अगर आप ज़्यादा टूटा हुआ आप glass निकालना चाहते हैं तो इस तरीके से आपकी touch बच जाएगी, touch आपकी ख़राब नहीं होगी। दोस्तों क्लीनिंग आपने प्रॉपर कर लेनी है, क्लीनिंग का आपने ध्यान रखना है, कोई भी कांच का टुकड़ा या कोई भी डस्ट पार्टिकल वगैरह इस पे ना रहे। और अगर आपने हाथ से अगर बिठानी है तो हाथ से भी बिठा सकते हैं, नहीं तो अगर आपको हाथ से दिक्कत है तो ये फर्मा आता है, तो आप ये फर्मे का यूज़ कर सकते हैं glass बिठाने के लिए। अब दोस्तों देखना कि हमने पंचिंग कैसे करनी है इसकी। पंचिंग भी आपको मैं दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपने इसकी पंचिंग करनी है।
आप देख सकते हैं कैसे हम इसकी पंचिंग कर रहे हैं। ब्लैक मैट पे मैंने इसकी पंचिंग की है दोस्तों, आप देख सकते हैं। देखिए हल्के फुल्के बबल हैं, ये बबल आपके एक से दो मिनट में चले जाते हैं। तो आपको ये दो से तीन मिनट के लिए बबल रिमूवर में रखनी है डिस्प्ले, और फिर आपने बाहर निकाल के देखनी है। और मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए दोस्तों बबल एक भी नहीं रहता, बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। देख सकते हैं कोई भी बबल नहीं है दोस्तों, बबल फ्री बिल्कुल आपकी डिस्प्ले है। देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल प्रॉपर डिस्प्ले है, हर चीज़ आपकी working है, touch प्रॉपर working है। अगर आपने ये तरीका फॉलो किया तो आपकी कोई भी touch ख़राब नहीं होगी glass कटिंग में, तो ये आप ध्यान से देख लेना। अब दोस्तों देखिए रिंग हमने किस तरीके से बिठाना है, रिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ रिंग कैसे लगाना है आपने। रिंग लगाते वक्त भी दोस्तों बहुत ध्यान रखना है। अगर आप अगर वैसे ही आप नॉर्मल तरीके से रिंग लगा देंगे तो रिंग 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 लगाने में भी आपकी डिस्प्ले ख़राब हो सकती है। देख सकते हैं आप मैंने कैसे रिंग लगाया है, आपने देखा होगा दोस्तों। स्लाइड करके तभी आपने रिंग बिठाना होता है। अब दोस्तों देखिए हमने ये फर्मे में बंद कर दी है डिस्प्ले, और तब तक हम इसको बैक glass इसका चेंज कर लेंगे। दोस्तों फ्रंट बैक दोनों इसका चेंज करना है। इतने हमारा जो ग्लू है वो भी सूख जाएगा, इसलिए हमने फर्मे में वो डिस्प्ले आपको लगा के दिख, दिखाई। और वो हम जब हमारा बैक glass change हो जाएगा फिर हम डिस्प्ले फ़ोन में फ़िट करेंगे। तो दोस्तों देखिए वैसे हमारे पास लेज़र भी, लेज़र मशीन भी है, लेकिन दोस्तों मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि सभी मेरे भाई लेज़र मशीन नहीं ले सकते। तो आप देखिए हाथ से जो नॉर्मल हमारी एसएमडी मशीन है उससे भी आप चेंज कर सकते हो glass, कितनी आसानी से चेंज कर सकते हैं वो भी आप देख सकते हो। इस पर दोस्तों जो हम एसएमडी की जो हीटिंग रखेंगे वो ढाई सौ पौने तीन सौ हीट रखनी है, आराम से आपका glass उतरेगा।
बस दोस्तों आपने ये ध्यान रखना है कि ज़्यादा देर तक आपने एक जगह हीट नहीं मारनी है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। क्योंकि दोस्तों हमने इसका कैमरा और फेस आईडी बस वही हटाया है, बैटरी बोर्ड सब लगा हुआ है, तो इस चीज़ का आपने ध्यान ज़रूर रखना है। तो दोस्तों मैं आप सभी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन जिन भाइयों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है, और जिन भाइयों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों डेली आप हमारी वीडियोस देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों डेली वीडियोस आती हैं, अगर आपसे कोई भी वीडियो मिस होती है तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आप चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इससे दोस्तों आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, आपसे कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। और ट्रेनिंग भी दोस्तों हमारे पास अवेलेबल है, अगर आप ट्रेनिंग के लिए आना चाहें तो ट्रेनिंग के लिए भी आ सकते हैं। फ़ोन करें, कॉल करें, व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझे इंस्टाग्राम कर सकते हैं, फेसबुक पे आप मुझसे बात कर सकते हैं। आप पहले डिटेल ले लें पूरी, जो भी है आप पूरी जानकारी ले सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में दोस्तों अपना नंबर दिया हुआ है। तो अब आप दोस्तों देखा आपने किस तरीके से ये हमने पूरा फ्रंट और बैक इसका चेंज किया है, तो किस कैसा आपको ये लगा है, कैसी इसकी फिनिशिंग लगी है, ये भी आपने मुझे कमेंट में ज़रूर बतानी है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है, मैं मिलूँगा आपसे किसी नेक्स्ट vedio में। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।